नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
टोमेटो फीवर वायरस से 80 बच्चे संक्रमित। कोरोना के बाद टोमेटो वायरस नाम की बीमारी केरल के कई इलाकों में सामने आई है। इस बीमारी की पुष्टि होने पर तमिलनाडु ने केरल से सटे सीमा के जिलों पर निगरानी बढ़ा दी है। शुरुआती जानकारी के अनुसार केरल के आर्यनकऊ अंचल और नेदुथुर में सबसे पहले मामले सामने आए थे। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने मामले में बढ़ोतरी को देखते हुए रेड अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें, टोमेटो फीवर वायरस सबसे ज़्यादा बच्चों को संक्रमित कर रहा है। केरल में करीब 80 बच्चों में टोमेटो वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है। जो बच्चे इस बीमारी से संक्रमित हो रहे हैं, उनके शरीर पर टमाटर जैसे गोले गोले दाने और चकत्ते हो रहे हैं। इसके अलावा टोमेटो फ्लू से बच्चों में तेज बुखार की समस्या भी देखने को मिल रही है। Jharkhand में चक्रवाती तूफान आसानी के कारण बारिश। राजधानी रांची समेत पूरे Jharkhand चक्रवाती तूफान आसानी का आंशिक असर देखने को मिल रहा है। तूफान के असर के कारण कई जिलों में बारिश भी हो रही है। आसानी तूफान के असर के कारण ही देवघर में झमाझम बारिश हुई, जिसके बाद लोगों को गर्मी और उमस से राहत मिली है। बता दें, चक्रवाती तूफान आसानी के असर के कारण देवघर में गर्जन के साथ तेज बारिश हुई और मौसम काफ़ी खुशनुमा हो गया है। देवघर में बीते एक सप्ताह से भीषण गर्मी झेल रहे लोगों को बारिश से राहत मिली है। सीएम Hemant ने हड़काया, भाजपा को वैसे ही जवाब देंगे जैसा रूस को यूक्रेन ने दिया। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार द्वारा केंद्रीय एजेंसियों के प्रयोग से राज्यों में निर्वाचित सरकारों को अस्थिर करने का आरोप लगाते हुए इसकी तुलना यूक्रेन में रूस के हमले से की है। यहाँ एजेंसी से बात करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि वे दबाव में झुकने वाले नहीं हैं। भाजपा को उसी प्रकार जवाब दिया जाएगा जैसा यूक्रेन ने रूस को दिया है। मुख्यमंत्री ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि जिस प्रकार केंद्रीय एजेंसियों के माध्यम से राज्य सरकार को अस्थिर करने के लिए अफवाह फैलाया है, इसकी तुलना रूस की सैन्य कार्रवाई से की जा सकती है। रूस ने सोचा था कि यूक्रेन को एक से दो दिनों में घुटना पर गिरा देंगे, लेकिन देखिए महीने बीतने के साथ कैसे यूक्रेन उनके हमलों का जवाब दे रहा है। Jharkhand में राज्यसभा की दो सीटों पर 10 जून को चुनाव। Jharkhand में राज्यसभा चुनाव की घोषणा हो गई है। यहाँ दो सीटों पर चुनाव के लिए 10 जून को मतदान होगा। भारत निर्वाचन आयोग ने गुरुवार को चुनाव की घोषणा करते हुए इसका कार्यक्रम जारी कर दिया है। बता दें, राज्यसभा के वर्तमान सदस्य महेश पोद्दार तथा मुख्तार अब्बास नकवी के 7 जुलाई को कार्यकाल खत्म होने के बाद दोनों सीटें रिक्त हो रही है। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार इन दोनों सीटों पर चुनाव के लिए 24 मई को अधिसूचना जारी होगी। नामांकन की अंतिम तिथि 31 मई निर्धारित की गई है। वहीं 1 जून को नामांकन पत्रों की जांच होगी तथा 3 जून तक नामांकन वापस लिए जाएंगे। 10 जून को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक मतदान होगा।
राजद्रोह के मामले में Jharkhand का देश में चौथा स्थान। सुप्रीम कोर्ट ने देश में राजद्रोह कानून के इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। Jharkhand में राजद्रोह से संबंधित 40 से अधिक मामले विभिन्न थानों में दर्ज हैं। इनमें सर्वाधिक मामले पत्थलगड़ी से संबंधित हैं, जिन्हें Jharkhand की हेमंत सरकार ने वापस लेने का फैसला किया था। बता दें धीरे धीरे उन्हें वापस लिया भी जा रहा है। राज्य में पत्थलगड़ी से संबंधित कुल 30 मामले दर्ज हैं, जिनमें खूंटी के तेईस, सरायकेला खरसावां से पाँच और पश्चिमी सिंहभूम के दो मामले शामिल हैं। कुछ दिन पहले ही पश्चिमी सिंहभूम ज़िले के कुछ लोगों द्वारा गलत तरीके से कोल्हान अलग देश की घोषणा करने के मामला सामने आया था। इस मामले में भी पुलिस ने राजद्रोह की धाराओं में प्राथमिकी दर्ज की थी। मामला अभी अनुसंधान के अधीन है। आईएएस पूजा पाँच दिनों के लिए ईडी रिमांड पर। Jharkhand सरकार की खान सह उद्योग सचिव पूजा सिंघल को प्रवर्तन निदेशालय ने गुरुवार को पाँच दिनों के लिए रिमांड पर ले लिया है। सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट पर ईडी के अधिकारी उन्हें रांची के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा से लेकर ईडी कार्यालय के लिए चले। सुबह करीब ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर पूजा सिंघल को लेकर अधिकारी ईडी कार्यालय पहुँचे। यहाँ ईडी कार्यालय में डॉक्टरों की टीम ने उनके स्वास्थ्य की जाँच की और इसके बाद उनसे पूछताछ शुरू हुई। बता दें कि पूजा सिंघल से अब ईडी कार्यालय में पाँच दिनों तक पूछताछ होगी। इस अवधि में उनकी चार रातें भी अब ईडी के कार्यालय में ईडी की हिरासत में गुजरेगी। Jharkhand में किसानों के बीच खरीफ के लिए बीज वितरण शुरू। Jharkhand में खरीफ फ़सल के लिए किसानों के बीच अनुदानित दर पर बीज वितरण की प्रक्रिया बुधवार से शुरू कर दी गई है। बीज वितरण में पारदर्शिता के लिए पहली बार कृषि निदेशालय ने ब्लॉक चेन प्रणाली का इस्तेमाल भी शुरू किया है। इस प्रक्रिया के तहत बीज की खरीद से लेकर किसानों तक पहुँचने की बाकायदा ट्रैकिंग की जाएगी। बता दें कि इस वर्ष करीब एक लाख क्विंटल बीज वितरण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। गत वित्तीय वर्ष इकहत्तर हज़ार नौ सौ बयासी क्विंटल बीज किसानों को 50 प्रतिशत अनुदान पर मुहैया कराया गया था। बीज वितरण के साथ ही ब्लॉक चेन प्रणाली के तहत किसानों के रजिस्ट्रेशन भी कराया जा रहा है। पंचायत चुनाव के दौरान घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के लिए दिशा निर्देश जारी। Jharkhand Panchayat Chunav को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतज़ाम किए गए हैं। घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में भी शांतिपूर्ण मतदान हो, इसके लिए सुरक्षा बलों को आवश्यक दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। उन्हें सख्त हिदायत दी गई है कि पुलिस मुख्यालय के दिशा निर्देश व बनाई गई रणनीति के आधार पर ही सुरक्षा बल को काम करना होगा। उग्रवाद प्रभावित जिलों में बल की सभी गतिविधियाँ रणनीतिक होगी। गंतव्य तक पहुँचने के लिए अलग अलग रास्तों का सहारा लेना होगा। जिस रास्ते से बल जाएगा, उस रास्ते से नहीं लौटेगा। कच्चे व जंगली रास्तों पर वाहनों का प्रयोग किसी भी परिस्थिति में नहीं करना है।
हेमंत सोरेन की पत्नी सीएनटी एक्ट का उल्लंघन कर खरीदी जमीन, रघुवर दास। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि झामुमो के लोग उन्हें तलाश रहे थे, लेकिन वह कहीं गुम नहीं हुए थे, बल्कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की गड़बड़ियों को उजागर करने में व्यस्त थे। रघुवर दास ने गुरुवार को तीखे अंदाज में झामुमो पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन मूलतः उड़ीसा की निवासी है, लेकिन 2009 में उन्होंने दो सेल डीड से तेरह कट्ठा से अधिक आदिवासी जमीन हरमू इलाके में खरीदी। दोनों डीड में पति हेमंत सोरेन की जगह अपने पिता अम्पा माझी का नाम दर्शाया है। साथ ही जाति संताल बताते हुए हरमू कॉलोनी निवासी बता जमीन की खरीद की। रघुवर दास ने आरोप लगाया है कि किसी अन्य राज्य का आरक्षित व्यक्ति Jharkhand में आरक्षण का लाभ नहीं ले सकता। गर्मी छुट्टी में काम करने वाले शिक्षकों को मिलेगा क्षतिपूर्ति अवकाश। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को गर्मी की छुट्टी में काम करने के बदले में क्षतिपूर्ति अवकाश दिया जाएगा। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने कार्मिक विभाग से जानकारी मांगी है। कार्मिक विभाग का पक्ष मिलने के बाद शिक्षा विभाग इस पर निर्देश जारी करेगा। गर्मी की छुट्टी में जितने दिन शिक्षक काम करेंगे, उतने दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश उन्हें बाद में मिल सकेगा। राज्य के सरकारी स्कूलों में 17 मई से गर्मी की छुट्टी हो रही है, जो 4 जून तक रहेगी। गिरिडीह में नक्सलियों ने चुनाव बहिष्कार संबंधी चिपकाए पोस्टर। पंचायत चुनाव के बढ़ती सरगर्मी के साथ नक्सलियों ने पोस्टर चिपकाकर व पर्चा जारी कर सनसनी फैला दी है। उत्तरी छोटा नागपुर जोनल कमेटी भाजपा माओवादी के नाम पर चिपकाए गए पोस्टर में पंचायत चुनाव को लूट शोषण का हथियार बताया गया है। यह पोस्टरबाजी मुफस्सिल थाना इलाके के पुरना नगर श्रीरामपुर के बीच की गई है। इसकी जानकारी मिलते ही पुलिस पहुँची और जाँच शुरू कर दी है। सरायकेला खरसावां में हादसा में पाँच की मौत, आठ घायल। सरायकेला खरसावां के चांडिला के चिलगू के पास एनएच तैंतीस पर गुरुवार सुबह पाँच बजे बारात से लौट रही सवारी गाड़ी पुल के डिवाइडर से टकरा गई। इस हादसे में पाँच लोगों की मौत हो गई, जबकि तेरह लोग घायल हुए हैं। बता दें, घायलों का जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल और रांची के रिम्स में इलाज हो रहा है। हादसे में जान गंवाने वालों में ईचागढ़ के संकराडीह के सुनील सिंह मुंडा, दारूदा के नीलम सिंह, भीम सिंह मुंडा, शैलेंद्र मछुआ एवं अड़की के अर्जुन मुंडा शामिल हैं। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक छात्रों के लिए फ्री में मिलेगी ड्रेस और कॉपी किताब। सरकारी विद्यालयों में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों को भी अब मुफ्त पोशाक मिलेगी। इसके साथ इन छात्रों को मुफ्त कॉपी भी दी जाएगी।
ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्रों को हर साल मुफ्त किताबें भी मिलेगी। सूत्रों के अनुसार स्कूली शिक्षा विभाग के इस प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में मुहर लग गई है। बैठक में कुल उन्नीस प्रस्तावों को हरी झंडी दी गई। बता दें, पंचायत चुनाव में लगे राज्यकर्मियों को देय भत्ता में बढ़ोतरी भी की गई है। पूजा सिंघल के ठिकानों से जब्त उन्नीस करोड़ के हजारों के नोट नकली। Jharkhand के रांची में एक छापेमारी के दौरान केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी द्वारा जब्त करोड़ों रुपए में से कई नकली करेंसी मिले हैं। इस मामले की जानकारी मिलने के बाद ईडी के रांची स्थित दफ्तर में और रांची स्थित पंजाब नेशनल बैंक के मुख्य ब्रांच में ये विषय चर्चा का केंद्र बन गया है। दरअसल मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए बुधवार शाम को Jharkhand की आईएएस पूजा सिंघल को गिरफ्तार भी किया गया। हालांकि उससे पहले एक चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार को गिरफ्तार किया गया था। नक्सल प्रभावित मतदान केंद्रों के लिए पहली बार सड़क से रवाना हुए मतदान कर्मी। लोहरदगा जिले के नक्सल प्रभावित मतदान केंद्रों के लिए गुरुवार को मतदान कर्मी रवाना हो गए। खास बात यह है कि मतदान कर्मी पहली बार हेलीकॉप्टर से न जाकर सड़क मार्ग से अपने अपने मतदान केंद्रों के लिए रवाना हुए। यह सभी मतदान कर्मी अगले 36 घंटे तक सुदूरवर्ती नक्सल प्रभावित क्षेत्र में रहेंगे, जहां पर 14 मई को शांतिपूर्ण मतदान संपन्न कराने के बाद वापस लौट आएंगे। बता दें, लंबे समय के बाद ऐसा हो रहा है कि मतदान कर्मी हवाई मार्ग से नहीं न जाकर सड़क मार्ग से गए हो। हालांकि इस बीच कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम थे। अभिषेक झा ने जालसाजी कर खरीदी पल्स अस्पताल की जमीन। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने अपर समाहर्ता से पल्स अस्पताल से संबंधित पूर्व में हुई जांच संबंधित फाइल मांगी है। 48 घंटे के अंदर अपर समाहर्ता को पल्स हॉस्पिटल की भूमि से संबंधित जांच प्रतिवेदन देना है। आरोप है कि इस अस्पताल का निर्माण भूमिहारी जमीन पर हुआ है, जबकि भूमिहारी जमीन की खरीद बिक्री नहीं हो सकती। इसके बाद भी जालसाजी करके जमीन की खरीदी की गई है और पल्स अस्पताल का निर्माण किया गया। मामला प्रकाश में आने के बाद सीएम हेमंत सोरेन के निर्देश पर इस मामले की जांच की गई थी, लेकिन बाद में लीपापोती कर दी गई। इस मामले को लेकर एक बार फिर जिला प्रशासन ने सख्ती दिखाई और संबंधित जमीन की फाइल मांगी है ताकि अस्पताल को लेकर कोई उचित कार्रवाई की जा सके। भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने राजीव कुमार का रांची से नाता। भारतीय प्रशासनिक सेवा उन्नीस सौ चौरासी बैच के अधिकारी राजीव कुमार देश के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। बता दें, Jharkhand कैडर के श्री कुमार का रांची से भी नाता रहा है। तीन साल से अधिक समय तक रांची के डीसी रहे हैं।
एकीकृत बिहार में उनका कैडर बिहार था, लेकिन Jharkhand गठन के बाद श्री कुमार Jharkhand कैडर में आए। फिर वर्ष 2001 में केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर चले गए। इसके बाद से ही केंद्र में अलग अलग पदों पर रहे। बता दें, सितंबर 2020 में चुनाव आयुक्त के पद पर नियुक्त हुए। इसके बाद अब उन्हें मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है। श्री कुमार वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा की जगह लेंगे। श्री चंद्रा 14 मई को रिटायर्ड हो रहे हैं। मनरेगा घोटाले को लेकर केंद्र सरकार गंभीर। Jharkhand में हुए मनरेगा घोटाले मामले में केंद्र सरकार गंभीर है। करोड़ों के घोटाले और राशि के दुरुपयोग को लेकर केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव एन एन सिन्हा ने Jharkhand के अधिकारियों से बात की है। उन्होंने पूजा सिंघल से जुड़े सारे मामले के बारे में पूरी जानकारी मांगी है। इसको लेकर अब चतरा और खूंटी में मनरेगा में हुई अनियमितता को लेकर पूरी रिपोर्ट केंद्र सरकार भेजी जाएगी। कुछ रिपोर्ट केंद्र सरकार को उपलब्ध भी करा दी गई है। इस रिपोर्ट के आधार पर केंद्र सरकार कार्रवाई करेगी। बता दें, आईएएस पूजा सिंघल के मामले में ईडी की छापेमारी और मनरेगा घोटाले का मामला केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के पास पहुँचा तो केंद्रीय सचिव एन एन सिन्हा ने Jharkhand के अधिकारियों से बात की है। आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल सस्पेंड। Jharkhand की महिला आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को सस्पेंड कर दिया गया है। इस संदर्भ में कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने गुरुवार को अधिसूचना जारी कर दी है। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन के पास आईएएस पूजा सिंघल के सस्पेंशन की फ़ाइल पहुँच चुकी थी। इसके बाद उन्हें निलंबन कर दिया गया है। आपको बता दें कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल ईडी की रिमांड पर है। सीएम हेमंत के पास पहुँची पूजा सिंघल के सस्पेंशन की फ़ाइल। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन के पास आईएएस पूजा सिंघल के सस्पेंशन की फ़ाइल पहुँच गई है। इस मामले में कभी भी आदेश जारी हो सकता है। आपको बता दें कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में राज्य की महिला आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल ईडी की रिमांड पर है। उनसे ईडी की अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं। गुरुवार को उन्होंने होटवार जेल से ईडी ऑफ़िस लगाया है। उनसे पहले उनके पति अभिषेक झा रांची के ईडी ऑफ़िस पहुँचे। बता दें, ईडी ने आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में बुधवार की देर शाम को ही गिरफ़्तार कर लिया था। जामताड़ा के मिहिजाम में बंगाल के व्यवसायी से 12 लाख की लूट। जामताड़ा मिहिजाम नेशनल हाईवे 419 पर बोदमा पोल फैक्ट्री के समीप अपराधियों ने पिस्तौल का भय दिखाकर पश्चिम बंगाल के गला व्यवसायी से करीब 12 लाख रुपए लूट लिया है। लूट की यह घटना गुरुवार की दोपहर पश्चिम बंगाल के बराकर निवासी सह व्यवसायी नितेश सुभाष सरिया के साथ हुआ। लुटेरों ने दहशत फैलाने के लिए हवाई फायरिंग भी की। जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है।
गढ़वा डीसी के निर्देश पर लापरवाह कंप्यूटर ऑपरेटर से वसूली गई राशि। अपनी समस्याओं को लेकर जनता दरबार में गढ़वा डीसी रमेश घोलप से मिलने आए दिव्यांग अशोक कुमार दुबे को डीसी के निर्देश पर उनके पीएम आवास निर्माण कार्य में मनरेगा के लंबित मानव दिवस का भुगतान चेक के माध्यम से करवाया। पीड़ित लाभुक ने कंप्यूटर ऑपरेटर की लापरवाही से मनरेगा में मजदूरी मद का भुगतान नहीं होने की शिकायत की थी। इस पर डीसी श्री घोलप ने लापरवाह कंप्यूटर ऑपरेटर से वसूली कर पीड़ित लाभुक को दिलाया है। बताया गया कि सदर प्रखंड के कर्मचारी की लापरवाही के कारण दिव्यांग लाभुक अशोक कुमार दुबे के आवास निर्माण कार्य में लंबित पंचानवे मानव दिवस के कुल इक्कीस हजार तीन सौ पचहत्तर रुपये का भुगतान चेक के माध्यम से उनके आवास पर जाकर प्रखंड कर्मियों ने किया है। नियोजन नीति व शिक्षक नियुक्ति रद्द करने का फैसला सुरक्षित। नियोजन नीति को रद्द करते हुए तेरह अनुसूचित जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया रद्द करने के हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ दाखिल एलएलपी याचिका पर सुनवाई हुई। सभी पक्षों की ओर से बहस पूरी होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ Jharkhand सरकार और अनुसूचित जिलों के सफल अभ्यर्थियों ने याचिका दाखिल की गई है। इस मामले में जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस बी बी नागरत्न की अदालत में सुनवाई हुई। Jharkhand में पहले चरण की वोटिंग शनिवार को नौ हज़ार आठ सौ उन्नीस सीटों पर। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत पहले चरण के मतदान का समय आ गया है। इस चरण में कुल नौ हज़ार आठ सौ उन्नीस सीटों पर चुनाव के लिए 14 मई को मतदान होगा। इसमें तीस हज़ार दो सौ इक्कीस उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला होगा, जिसमें सत्रह हज़ार चार सौ सैंतीस महिलाएँ हैं। बता दें, इस चरण की कुल नौ हज़ार आठ सौ उन्नीस सीटों पर पाँच हज़ार संतावन सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित है। Jharkhand के अठासी एनजीओ सीबीआई की रडार पर। Foreign contribution regulation amendment act के तहत गैर सरकारी संस्थाओं को मिलने वाले विदेशी फंड के दुरुपयोग मामले में एक दिन पूर्व हुई सीबीआई की कार्रवाई के बाद Jharkhand के भी उन अठासी एनजीओ की मुश्किलें बढ़ती दिख रही है, जिनके विरुद्ध Jharkhand पुलिस की जांच में पूर्व में अनियमितता की पुष्टि हो चुकी है। बता दें, Jharkhand के ये सभी अठासी एनजीओ सीबीआई की रडार पर हैं। राज्य सरकार ने पहले भी दो बार इनके विरुद्ध सीबीआई से जांच कराने के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय से अनुशंसा की थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.